हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Anju Ideas house में। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ L A girl pro concealer pack of three का review, जिसमें हमें मिले हैं three shade, green, yellow and orange. इनको मैंने ख़रीदा है Flipkart से विद कैश ऑन डिलीवरी। ये हमें पड़े हैं one hundred and ninety nine rupees के और डिलीवरी चार्जेस एरिया के हिसाब से अलग अलग हो सकते हैं। तो देखिए, इस रैप में आया है ये और अंदर <clears throat> की पैकेजिंग में ये बबल रैप में अच्छे से कवर किए हुए हैं ताकि हमारा प्रोडक्ट जो है वो ख़राब ना हो जाए। चलिए इसे खोलते हैं और इनके कंसीलर्स के बारे में बात करें तो ये इसलिए होते हैं मेन कि हमारे चेहरे को अच्छी फ्लॉलेस सी लुक दे सकें। तो ये देखिए, थ्री का पैक है LA Girl. तो अफोर्डेबल भी हैं, आप इन्हें ख़रीद सकते हैं। तीन शेड मिल रहे हैं हमें। और देखिए, ये पहला है ग्रीन कंसीलर। तो इसकी बात करते हैं कि ये एक्ने में यूज़ होता है। अगर आपको कोई एक्ने प्रॉब्लम है या आपके फेस पे कोई रेड कलर का मार्क है या फिर रेड पैच हैं या आपके चेहरे पे वेंस वगैरह नज़र आती हैं, आपका कलर बहुत ज़्यादा फेयर है और मतलब नसें वगैरह नज़र आती हैं, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सनबर्न की प्रॉब्लम होने पर भी हम इसकी हेल्प से उन्हें कवर कर सकते हैं। ऊपर एक ब्रश दिया गया है, ये देखिए, जैसे हम इसे दबाएंगे तो ब्रश पे प्रोडक्ट आ जाता है। सबसे अच्छी बात इसकी ये है। और ऐसे हम इसको अप्लाई कर सकते हैं अपनी स्किन पे। तो देखिए, थोड़ा दबाएंगे और जो कि है प्रोडक्ट हमें मिल जाता है। तो यही बात है कि अगर आपको एक्ने वगैरह हैं तो आप इसकी हेल्प से उन्हें अच्छे से कवर कर सकते हैं दोस्तों। इन्हें अच्छे से अप्लाई करने के बाद हमें थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देना है ताकि ये सूख जाए। उसके बाद हम इस पर अपना कोई पाउडर, जो भी फेस पाउडर, कॉम्पैक्ट वगैरह यूज़ करते हैं या फिर फिर मेकअप फिक्सर की हेल्प से हम इसे फिक्स कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद फाउंडेशन वगैरह अप्लाई करके फ्लॉलेस स्किन पा सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं येलो कंसीलर की। येलो कंसीलर का यूज़ मोस्टली जिनका फेस का एरिया ज़्यादा डार्क होता है, अंडर आई एरिया, नोज़ के आसपास या लिप्स के आसपास के एरिया ज़्यादा डार्क होता है तो वो इसका इस्तेमाल करते हैं। और सेकेंडली अगर जो डार्क स्किन के लोग हैं, सांवले सांवले कलर के जो लोग हैं, अगर वो इस कंसीलर का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद अपना रेगुलरली यूज़ करने वाला फाउंडेशन लगाते हैं तो वो अपनी स्किन को लाइट दिखा सकते हैं। देखिए, और थर्ड नंबर पे आते हैं हम ऑरेंज करेक्टर की ओर, ऑरेंज कंसीलर की तरफ। तो इसका काम भी दोस्तों है यही है कि ये हमारे आँखों के आसपास के एरिया, नोज़, लिप सेम यहाँ के एरिया को, मतलब कि अगर हमारा ये एरिया ज़्यादा डार्क नहीं है, कम डार्क है, तो हमें ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करना चाहिए। अगर हमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा बड़ी नहीं है हमारी, कम ही डार्क सर्कल हैं हमारे, कम डार्क एरिया है हमारा आइज़, नोज़, लिप्स का, तो हम ये यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और बताइएगा दोस्तों कि आपको मेरी वीडियो ये कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा और मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।